जब हमारे दिमाग में ये बसा हुआ है कि ये लड़की है, ये गलत काम करके आएगी, लड़की क्या गलत काम करेगी, और लड़की के साथ कुछ अगर उल्टी सीधी घटना हो जाती है तो उसका ब्लेम भी लड़की पे ही आता है। वो आदमी तो खुलेआम घूमता है, उसके ऊपर हम कभी आरोप प्रत्यारोप नहीं करते। ये माहौल किसने बनाया? हमने कभी कहा कि अगर आप बाहर नहीं जा सकते तो हम भी नहीं जाएंगे बाहर? हमने अपनी मोबिलिटी तो रेस्ट्रिक्ट नहीं की। हम दो बजे पूरी दिल्ली में घूम के मस्ती करके घर वापस आ जाएंगे, being a boy, being a father, being a brother और being a husband. But when women goes to some places we will put up a question mark on that. इसमें महिलाओं को भी उतना ही सचेत रहने की ज़रूरत है जितना कि पुरुषों को है। सो, मेरा क्वेश्चन ये भी है, सब लोग जितने यहाँ बैठे हैं, और अगर आप मुझे कहते हैं कि महिलाओं के मुद्दों के बारे में बोलो तो हम तो बोलेंगे, आपको अच्छा लगे या ना लगे, हम आपसे सवाल करेंगे। आप यहाँ आए हैं, क्या आप अपनी बहनों को लेकर आए हैं, क्या आप महिलाओं को लेकर आए हैं? जब आपने तीन टॉपिक रखे हैं तो कितनी महिलाओं को आप अपने साथ लाए हैं कि चलिए आप भी संविधान को समझें, जो राइट्स मेरे हैं वो आपके भी हैं, मेरा एडमिशन हो गया, तुम्हारा अगले साल होने वाला है, तुम भी मेरे साथ चलो। ये मुहिम छेड़नी होगी, तब तो बात है कि हम अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं, नहीं तो फिर हमारी ब्लाइंड फॉलोइंग हो रही होगी। सो, एजुकेशन का मामला है, एम्प्लॉयमेंट का मामला है, पब्लिक स्पेसेस पे चलने का, सड़क पे चलने से लेकर घर तक पहुंचने का भी मामला है, और जितने पब्लिक रिसोर्सेज हो सकते हैं, पब्लिक लाइब्रेरी है, पीने का पानी है। गांव में तो अभी भी अगर कुएं पे जाते तो वो महिला सेफ नहीं है, या वो कोई पब्लिक रिसोर्सेज पे जा रही है तो सेफ नहीं है, मंदिरों में जाने की आपको छूट नहीं है। तो हम कैसा समाज सत्तर साल के बाद में इमेजिनेट करते हैं? फिर पॉलिटिकल, अब अगर महिलाओं की भागीदारी है, अब मैडम तो डी सी डब्ल्यू में हैं तो हम समझ सकते हैं कि हमारी आवाज़ वहाँ तक पहुँचेगी, लेकिन पार्लियामेंट के सवाल पे तो अभी भी हम सब शांति से बैठे हुए हैं, उस पे तो अभी हम बात ही नहीं कर रहे हैं। और उसमें भी आपकी पॉपुलेशन पचास परसेंट की है और रिजर्वेशन आप तैंतीस मांग रहे हैं, ये कैसी इक्वालिटी है? संख्या के हिसाब से हम सब रिसोर्सेज बांटना चाहते हैं, लेकिन जब सीट्स का मामला है तो पचास परसेंट पॉपुलेशन को आप तैंतीस रिजर्वेशन पे समेटना चाहते हैं। ये बात हमारे तो समझ में नहीं आती है, जिसकी समझ में आए वो जरा एक्सप्लेन कर दे कि किस तरीके की डिमांड है। ये भी एक सवाल हमारा है। Now the point is that why I am talking all those things to you, the youth, the so called youth. Youth जो है वो जाना जाता है अपनी उस मुहिम के लिए, अपने उस इच्छा शक्ति के लिए और अपनी उस तार्किक सोच के लिए जो समाज में बदलाव लाता है। यूथ की डेफिनेशन ही वही है कि वो बदलाव के बगैर यूथ की इमेजिनेशन या कल्पना करना मेरे समझ में आधा अधूरा है। कोई भी जो यूथ है उसके साथ जुड़ा हुआ है उसका संबंध बदलाव से, क्योंकि हर एक नया व्यक्ति जो आएगा वो अपनी पिछली जो जनरेशन है उससे कुछ नया सोचता है और ये बट नेचुरल प्रोसेस है। The change is a but natural process of this society. उसको कोई नहीं रोक सकता। अगर यूथ ये कहता है मेरी सोच आज भी सत्तर साल पुरानी है, तो फिर वो यूथ नहीं है, वो बुजुर्ग ही है, कम उम्र का। वो कम उम्र का बुजुर्ग ही है। और जब एक बुजुर्ग भी अपनी नई सोच के साथ आगे आता है तो वो बुजुर्ग नहीं है, वो यूथ है। वो अपनी अधेड़ उम्र में भी यूथ है, उसके अंदर वो एनर्जी है। So youth is known for the rationality, the use of the mind, the curiosity. उसके अंदर क्यूरियोसिटी है जानने की, एक्सप्लोरेशन की, कि मुझे देखना है दुनिया में क्या हो रहा है। किसी यूथ को देखा है वो घर पे बैठा हुआ है, सुबह से शाम तक सत्संग कर रहा है, उसको जाना है, देखना है दुनिया में क्या हो रहा है। एक छोटे से बच्चे को भी बाहर निकल कर देखना है कि बाहर क्या हो रहा है, लोग कैसे एक दूसरे के साथ में रहते हैं। So youth is known for the exploration. जो जानना नहीं चाहता दुनिया को, जो रैशनल माइंड नहीं अपनाना चाहता, जो क्वेश्चन नहीं कर पा रहा है सिस्टम को, उसकी यूथनेस के ऊपर डाउट हो सकता है और डाउट होना चाहिए, डाउट होना चाहिए। जवाब तब मिलेगा जब आप सवाल पूछेंगे। अगर आप सवाल नहीं पूछ रहे तो आपकी समस्या का जवाब कभी नहीं मिल पाएगा। और क्वेश्चन करने की क्षमता एक यूथ में ही हो सकती है, वो उसके लिए एक इंटीग्रल पार्ट है उसकी पर्सनालिटी का। इसलिए ये बातें आपके साथ करना बहुत ज़रूरी है। Now the point is that, बहुत ज़्यादा समय नहीं लूँगी मैं, लेकिन दो तीन बातें और हैं जिसके ऊपर कहकर मैं अपनी बात को ख़त्म करूंगी। So the idea of living, किस तरीके की सोसाइटी और किस तरीके का व्यवहार और किस तरीके का जीवन हम उम्मीद करते हैं अपने आप से। हम उम्मीद सरकार से करें, हम परिवार से करें, हम अपने पार्टनर से करें, लेकिन उसके पहले जिम्मेदारी आती है कि क्या मैं अपने बारे में कुछ सोचता या सोचती हूँ या नहीं। अगर आप अपने बारे में कुछ नहीं सोचते हैं तो जैसा और लोग सोचेंगे आप वैसे ही बन जाएंगे, आप अपने जैसे नहीं बनेंगे। अगर आपका अपना कोई एजेंडा नहीं है, आपका अपना कोई विजन नहीं है, आपके अपने कोई ऑब्जेक्टिव्स नहीं है, तो आपका अपना कोई स्टैंड भी नहीं होगा। जीवन में अगर कोई स्टैंड लेना है तो आपका वो स्टैंड भी नहीं होगा। तो कोई भी समस्या के ऊपर जब आप स्टैंड लेते हैं, सो, कोई भी समस्या के ऊपर, किसी भी मुद्दे के ऊपर जब आप स्टैंड लेते हैं तो वो stand out of curiosity, out of rationality, the idea of youthness, जिसके अंदर वो क्षमता है कि वो समाज को चैलेंज कर सकता है, उसकी रूढ़िवादी अप्रोच को चैलेंज कर सकता है, उसकी परंपरागत जो समाज है जिसमें लोगों के ऊपर बंदिशें लगी होती हैं, फ्रीडम के आगे बैरियर है, उस समाज को चैलेंज करने की क्षमता उस यूथ के अंदर है। So what I am saying is you need to raise the question in order to get the answer back. अगर आपको किसी सवाल का जवाब चाहिए तो the first point is to raise the question. If you can not raise the question, you will not get the answer back. That's as simple as that. So being a youth, being a women, am I questioning the society, the family या परिवार को या अपने पार्टनर को? अगर आप उनसे सवाल नहीं करेंगे, अपने जो भी कंसर्न्स हैं उनको नहीं रखेंगे तो जवाब भी नहीं मिलेगा। अगर कोई समस्या आपको परेशान करती है तो स्पीक आउट, आपको टू रेज your voice आपको करना ही पड़ेगा। Now the point is that कि हम एजुकेशन की बात कर रहे हैं, यूनिवर्सिटी में प्रोग्राम हमने ऑर्गेनाइज किया है, we are addressing the people those are into the higher educational institution. आप ग्रेजुएशन में हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन में हैं, एमफिल स्कॉलर हैं, पीएचडी स्कॉलर हैं, for what you need that education? Just a employment generation program. If education का मतलब सिर्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है तो ऐसा नहीं है। Let me make it very clear. The first utilization, कोई भी एजुकेशन आपकी अपने जीवन को बनाती है। अपने लिए पहले अगर आप उसका इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, अपनी सोच को बदलने के लिए नहीं कर पा रहे हैं, तो कभी भी आपका परिवार, आपका समाज, आपका देश नहीं बदल पाएगा। So that education needs to be utilized and consumed by the individual first. If you are reading a constitution, are you able to relate it with yourself or not? If you are not able to relate it with yourself, you won't be able to look at the linkages with the other people. Those are there in the society. तब fraternity आएगा। आप अगर अपने बारे में नहीं सोच पा रहे हैं, so I am not talking about you need to get the selfish person, नहीं, लेकिन अगर आपकी अपनी मुहिम नहीं है, अपना एजेंडा नहीं है, अपने ऑब्जेक्टिव्स नहीं है, अपनी लाइफ का क्लैरिटी नहीं है, तो हम आगे भी किसी के साथ भी वो जुड़ाव नहीं रख पाएंगे, उन मुद्दों के साथ नहीं जुड़ पाएंगे। That is the idea. So what is the message to give? आप कहेंगे अभी मैडम मैसेज भी देकर जाइए। So the youth is known for the rational mind, तार्किकता के साथ में क्या सही है क्या गलत है, ये अगर सही है तो मेरे कितना काम आने वाला है, मेरी जनरेशन के लिए कितना काम आने वाला है, मेरे परिवार के लिए कितना काम आने वाला है, मेरे नेशन के लिए ये कैसे काम आने वाला है। ब्लाइंड फॉलोइंग से काम नहीं चलेगा। ब्लाइंड फॉलोइंग चाहे आप परिवार की करें, नेशन की करें, रिलीजन की करें, it is going to stop your thinking. So अपनी थिंकिंग को बंद करने की बजाय कॉग्निटिव एनहांसमेंट करना है, अपनी दिमाग की जो परतें हैं उनको हमें और खोलना है, नए नए जो हमारे विचार हैं उनको लेना है, अलग अलग पर्सपेक्टिव्स को समझना है, एक समस्या को किस तरीके से देख सकते हैं, कितने पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हैं, उसकी जो लर्निंग है, कुछ सीखा है तो कई बार लर्निंग के साथ एक most of the time de learning भी आता है। हम सीखते चले गए, सीखते चले गए, हमने कुछ गलत बातें भी सीखी, but this is the time to get into the de learn also. If you are learning something wrong which is not appropriate for the society, for your family, for the womens, for the other people, those are living, the fellow colleagues, you need to de learn that thing. किसी भी तरीके का जो हेटर्ड है, we need to de learn it, we need to point it out, we need to question it, why we need to be in a hatred, चाहे वो विमेन के साथ है, चाहे वो कम्युनल के कॉन्टेक्स्ट में है, चाहे वो कास्ट के कॉन्टेक्स्ट में है, चाहे वो रिलीजियस रिलीजन के कॉन्टेक्स्ट में है, चाहे वो रेशियल कॉन्टेक्स्ट में है, उन सब चीज़ों को हमें नहीं सीखना है। अगर हम कहीं से गलती से सीख भी रहे हैं तब तो बात है कि हम अपनी एजुकेशन का अपने लिए और अपनी सोसाइटी के लिए फ़ायदा उठा पाएंगे, उसका कुछ इस्तेमाल कर पाएंगे और एक चरित्र का निर्माण करेंगे जिसकी कल्पना हमारे सारे जो महान नायक हैं उन्होंने किया। वो पर्सनैलिटी है उनकी, कल पर्सनैलिटी है, रिसोर्सेज नहीं है उनके पास, संसाधन नहीं है, सपोर्ट नहीं है, लेकिन उनकी अपनी पर्सनैलिटी है कि वो सारे बैरियर्स के बावजूद भी लड़ते चले गए और आज हमें सत्तर साल के बाद यहाँ बिठाया है, तो हमारी जिम्मेदारी भी उतनी ही बनती है। इसी के साथ मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ Youth for Social Justice and all the guests and members those have taken their time to come here. Thank you.
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।